तो हेलो दोस्तों, आज आपको एक प्रॉब्लम शेयर करने वाला हूँ जो अक्सर जो नए माइक ख़रीदते हैं तो उनके साथ ऐसा होता है कि जब वो वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो मतलब जो वीडियो वाले मतलब एप्लीकेशंस है जो फ़ोन में दिया होता है उससे वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो वीडियो का मतलब रिकॉर्डिंग उसके फ़ोन वाले माइक से होता है, ना कि ये external mic से। तो इसी प्रॉब्लम के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों होता क्या है कि फ़ोन का जो इंटरनल रिकॉर्डर होता है उससे अगर हम वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो वो आसानी से मतलब रिकॉर्ड हो जाता है, वो माइक से ही रिकॉर्ड होता है। और जो वीडियो रिकॉर्ड हम करते हैं वो उसके मतलब जो फ़ोन में दिया होता है उस वाले माइक से होता है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम होता है फ़ोन के उस एप्लीकेशन की जिससे आप वीडियो रिकॉर्ड करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए सॉल्यूशन एक है कि सॉल्यूशन मतलब एक ही है कि आप प्ले स्टोर पे जाओ और opencamera नाम का एक एप्लीकेशन है वो डाउनलोड करके आराम से मतलब वो उससे रिकॉर्ड करोगे और कुछ सेटिंग्स हैं जो मैं बता दे रहा हूँ, स्क्रीन रिकॉर्डिंग में दे दूँगा, वो कर लोगे तो आपका इससे एकदम रिकॉर्ड होने लगेगा। जैसे मैं रिकॉर्ड उसी से कर रहा हूँ, opencamera से ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो दोस्तों चलिए हम आपको स्क्रीनशॉट में मतलब स्क्रीन रिकॉर्डिंग में बता देते हैं कि आपको करना क्या है आगे।
तो दोस्तों अपना opencamera application ओपन करके आपको सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद एक आपको आइकन दिख रहा होगा इधर वीडियो सेटिंग करके कुछ देख सकते हो, मैंने क्लिक कर रखा है। तो वीडियो सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको इस पर क्लिक करना है। फिर ऑडियो सोर्स सर्च करना है, सर्च नहीं करना मतलब ढूंढना है, इसमें ऑडियो सोर्स कहीं पे होगा तो ऑडियो सोर्स वाले पे क्लिक कर देना है। तो देखिए मैं क्लिक करके आपको दिखा रहा हूँ। ऑडियो सोर्स वाले पे क्लिक करोगे तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस होंगे। तो external mic पे आपको क्लिक करके उसको सेट कर देना है। external mic पे अगर आप सेट कर दिए तो उसके बाद आपका सेटिंग स्टार्ट हो गया। फिर आप करो रिकॉर्ड।